सूपरभाद विधियारती हूँ, आज हम बात करने जा रहे हैं तुर्की सल्तनत की स्थापना में मौमद गौरी की भूमिका के बारे में मौमद गौरी गजनी और गौरी का सुल्तान था, वह 1173 इसी में गजनी की गद्धी पर बैठा था उसका नाम शाहबुदीन मौमद था और उसे मौईजुदीन मौमद बिन साम भी कहा जाता है जो इत्यास में मौमद गौरी के नाम से रिख्यात है उसको इस बात का श्य है कि उसने भारत में मुस्लिम सामराजी की स्थापना की अब हम बात करें मुहम्मद गौरी के द्वारा भारत पर किये जाने वारे आत्मन के उद्देश्य क्या थे यानि किन वजों से उसने आत्मन की तो सरपर्थम जो इसका उद्देश्य था अपने सामराजी का विस्तार करना यानि सामराजे विस्तार की लालसा एक महतवाकांशी शाशक होने के नाते मुहमद गोरी ये चाहता था कि उसका सामराजे मद्धेशा से और आगे बढ़े और इसी प्रेणना ने उसे भारत के और बढ़ने के लिए प्रोसाहित किया उसके द्वारा के जाने वाला आक्रमन का एक अन्य कारण था पंजाब पर अधिकार करना मुहमद गोरी पंजाब पर अधिकार करना जाता था जोकि सामरीक महतुका था और साथ ही भारत और मद्धेशा के बीच में ये इस्थित था और एक सीमा वरती प्रान था और वे सोस्ता था कि पंजाब पर अगर अधिकार हो जाता है तो उसका राज्जी भी सुरक्षित होगा तीसरा उद्देश था गजनी के राज्जी को सुरक्षित करना यानि वे आक्टमन करके अपने राज्य को भी सुरक्षित बनाना चाता था क्योंकि वे सोस्ता था कि अगर वे अपने सामराजी विस्तान नहीं करेगा तो पडोस में जो शक्तिशाली राज्य उदित हो रहे हैं खासतोर पर दिल्ली और अजमेर का चोहान राज्य तो वह उसके उपर हमला कर सकते हैं तो अपने गजनी राज्य को सुरक्षित बनाई रखने के उद्देशे से भी उसने भारत पर आक्मट किया एक अन्य महत्पूर्ण उद्देशे था धन प्राप्त करने की आकांशा सामरज्य विस्तार का कोई भी महत्वा कांशी शाषक जो होता है तो उसे अपने सेना के लिए और प्रशाषन के लदिक सदिक धन के आवशकता होती है और ऐसे स्थिती में वह यह चाता है कि अपने आसपास की छेतर को विजित करे ताकि उनको धन प्राप्त हो और अपनी सेना को वो सुचारू रूप से चला सके प्रशाषन को जो है सही तरीके से संचालित कर सके तो इस प्रकार मुहमद गोरी ने धन प्राप्त करने की आकांशा को लेकर भी भारत पर आक्वन किया साथ ही एक उसका सारे कारण ये भी रहा कि वै अपने धर्म इसलाम का प्रसार भारत में करना चाता था और इसके लिए वो भारत को जीतना चाता था मोटे तौर पर ये सार रुप में हम देखें तो मुहमद गोरी के भारत पर जो आक्वन का मुख्य उद्देशे है वे राजनितिक और आर्थिक था ततकालीन भारत की जो राजनितिक इस्थिती थी वे कमजोर थी और उसने भी उसे भारत पर आक्मन करके यहां तुर्की राज्ये की इस्थापना करने के लिए प्रोसाहित किया तो ये तो कुछ उद्देश्य रहे जिसकी वज़े से उसने हमला किया अब हम बात करें कि सब पर्थाम उसने किन छेत्रों को विज़े किया सब पर्थाम उल्ले का आता है मुलतान और उच्ष विज़े का जो की 1175 से 1182 इसवी के दोरान की गए मुलतान गजनी से भारत जाने का सबसे छोटा मार्ग था और इस विज़े के बाद यानि मुलतान विज़े के बाद सिंद और पंजाब को आसानी से जीता जा सकता था मुलतान एक ऐसा राज्य था जहां पर शिया मत का अनुराई गदी पर बैठा था और जो गौरी है वो खुद सुनित हमको मानने वाला था इनी कार्णों से गौरी ने मुलतान पर हमला किया और उसे जो है आसानी से जीत लिया इसके बाद उसने उत्तर सिंद के मैतपून सामरी केंद्र उच्छ पर आक्टमंड किया 1182 इसवी में उसने उच्छ यानि उप्री सिंद पर आक्टमंड कर उसकी राजधानी देवल पर भी अधिकार कर लिया उसका अगला जो अभ्यान हुआ गुजरात के खिलाब 1189 इसवी के दोरान उसने गुजरात पर आक्टमंड किया 1188 इसवी में वेराजपुताना के रेगिस्तान से ओकर गुजरात में प्रवेश करने का उसने प्रयास किया लेकिन आबू परवत के पास हुई एक लड़ाई में गुजरात के राजा ने उसे बुरी तरे पराजित कर दिया इस पराजिय से डरकर गुजरी ने अगले 20 सालों ते गुजरात पर आक्रमंड नहीं किया प्रोफेसर निजामी के अनुसार गुजरात की पराजिय के बाद गुजरी ने अपनी युद्विदी को काफी बदल दिया जिसका उसे आगामी हमलों पे बहुत लाब हुआ युद्वपत्ति बदलने का अब उसने भारत विजे का अभियान शुरू करने से पहले अपना एक मजबूत आधार बनाने की आवशक्ता मैसूस की वह भी पंजाब में क्योंकि सोस्ता तक गजनी से भारत पर आक्रमंड करना दूरी हो जाती है काफी तो ये चाता था कि पहले पंजाब में वह अपना आधार प्रस्ट भूमी जो है मजबूत बना ले और उसको उस बेश से फिर जो है वो आगे बढ़े और भारत की अन्य छेत्रों पर आक्रमंड करें और इसलिए उसने पंजाब में महमूद गजनवी के अधिकार वाले जो छेत्र थे जिनको महमूद गजनवी ने पहले जीता था तो उन छेत्रों के खिलाफ एक मुहिम शुरू की यानि इक अभ्यान शुरू किया 1290 इस्वी तक मुईजुदीन पेशावर लाहौर और सियाल कोर्ट को जीच चुका था उसने वहाँ पर सेनिक चोक्या इस्थापित की रसद आपूर्टी को नियोजित किया सुरक्षा के लिए किलेबंदी की एवं इन शेत्रों में राजजस्व प्राप्ती के लिए जो है कारे किया और साथी उसने एक सैनिक संगठन भी निर्मित किया और ये राजपुतों से युद्ध से पहले का जो है एक महतुन सुरक्षा कवच था यानि पंजाब को जीत कर उसने एक रख्षा कवच का निर्मान कर लिया था और इसी दोरान हम देखते हैं कि उत्तर भात में भी घटना करम जो है निरंतर बदल रहा था चोहानों की शक्ती लगातार बढ़ रही थी चोहान शाशकों ने पंजाब की दिशासिर राजिस्तान पर अक्मण करने का साहस करने वाले बहुत साई तुरकों को हराया था और उन्हें मार भी दिया था और उन्होंने इस सदी के मद्धे में तोमरों से दिल्ली यानि धिल्ली का जो की दिल्ली का पुराना नाम है धिल्ली का को भी छीन लिया था जो की तोमरों के अधीन थी तोमरवन्ष के अधीन थी यानि अब उनका जो है अजमेर से आगे बढ़ कर दिल्ली तक हो गया था और ये सभाविक था कि उनका जो है गजनवी के शाषकों के साथ टक्रा होगा और इसी क्रम में हम बात करते हैं तराइन के प्रत्थम युदकी जो की 1191 इसी में हुआ था और मुहम्मद गोरी और पृत्वराज चोहां तृत्ते के पीछ में हुआ और ये जो हम देख रहे हैं कि जैसे दोनों शाषकों का दोनों सामराज जो का विस्तार हो रहा है और दोनों की सीमाय निकट पहुँच रही है तो ऐसी स्थिति में इन दो महत्वा कांशी राजाओं मौहिजुदिन मुहम्मद और पृत्थराज चोहान के बीच लड़ाई जो है आपरियार्रे हो गई थ होता है तबर हिंद यानि भटिंडा पर दोनों के अधिकार को लेकर दोनों ही इस शेत्र पर अपने अपना दावा करते थे और इनी दावों की वज़े से दोनों के बीच में जो है संगश हुआ चोहान शाषकों ने उत्तर पर्षी में अपनी सीमाओं की सुरक्षा के मुहमद गोरी ने 1189 इसी में भटिंडा पर आक्टमंड कर उस पर अधिकार कर लिया इस घटना से जो है चोहान राज्य के लिए खत्रा उत्पन हो गया अत्य प्रत्वराज ने भटिंडा पर पुने अधिकार करने के लिए एक शक्तिशाली सेना के साथ दिल्ली से वह रव मदे कालीन लेखक फरिष्टा लिखता है कि प्रत्वराज की सेना में दो लाख अश्वार होई और तीस हजार हाती थे भटिंडा के पास तराइन के मैदान यानि करनाल जिले में जो सरहिंद के पास है दोनों सेना आडटी तराइन के मैदान में दोनों पक्षों में घमाश इस लड़ाई में गौर की सेना बुरी तरे तबाह हो गई मुम्मद गोरी की जान भी एक युवा खिलजी गुरसवार ने बचाई इसके परणाम सरुप तुर्की सेना में भगदर मच गई और वह युद भूमी से भाग छुठे राजपुतों ने भागते वे तुरकों को भी बहुत नुकसान पहुचाया गोरी बड़ी मुश्किल से गोर पहुच पाया प्रत्राज अब आगे बड़ा और बारे महीने की घिराबंदी के बाद उसने तबर हिंद को जीत लिया तबरी नियानी भटिन्डा प्रत्राज ने पंजाब से गोरियों को खदरने का प्रय भारते शेत्रों पर किये जाने वाले लगातार आक्रमणों और उनकी बार-बार की पराज्यों से राजपुतों में तुर्कों का विशेश डर भी अब नहीं रह गया था और वैसे भी सामंतिन चिंतन प्रणाली में रास्टे दूरदर्शिता के तद खोजना तार्किक नह ही होगा तो इस प्रकार हम बात कर जो हमने की कि तराइन का पहला यह जो कि मुहम्मद गोरी और पिछला चौहान के बीच में हुआ उसे मुहम्मद गोरी को पराजित होना पड़ा और उसके हार ने जो करारी हार हुई थी उसे इस बात के लिए प्रेरित किया कि वो अपना स करेंगे तराइन के दित्ति उद्गी और उसके परिग्रामों की धन्यवाद